नमस्कार, मैं हूँ अवधेश कुमार। मित्रों, शायद यह भारत के इतिहास में, आज़ाद भारत के इतिहास में पहली घटना है जब सुप्रीम कोर्ट के माननीय दो न्यायाधीशों की टिप्पणी से देश में एक और दुख भी है, क्षोभ भी है, आक्रोश भी है और उसका प्रकटीकरण अलग-अलग तरीकों से हो रहा है। हम सब विवेकशील पढ़े लिखे लोग, समाज में सक्रिय लोग हमेशा मानते रहे हैं कि हमारे देश में हमारी, हमारे न्यायालय, न्यायपालिका और हमारी विधायिका, जिसको, जिसमें संसद विधानसभाएं हैं, इनका सम्मान हर दृष्टि से बचाए रखना चाहिए। नेताओं के कर्तव्यों के कारण लोगों ने संसद को भी उसी रूप में मान लिया और संसद और विधानसभाओं की भी आलोचना होने लगी, विरोध भी होने लगे। हालाँकि अभी भी लोकसभा अध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष की गरिमा की चिंता की जाती है। सुप्रीम कोर्ट के बारे में आम धारणा रही है कि वो एक ऐसा, ऐसा पीठ है जिसको पंच परमेश्वर कहा गया है कि उस पीठ से जो शब्द निकलेंगे वो ईश्वर की ध्वनि होगी, उसमें से वो जो भी फैसला देंगे वो निष्पक्ष होगा। और उच्चतम न्यायालय ने और न्यायालयों ने प्रायः ऐसे काम किए भी हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसी टिप्पणियां आ जाती हैं, हो जाते हैं, जिनसे थोड़ी हैरत होती है कि आखिर इस प्रकार की टिप्पणियां क्यों दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के मामले में सबसे बड़ा डर जो लोगों का है या किसी भी न्यायपालिका के मामले में, वो होता है मानहानि का। वो होता है कि आपने न्यायपालिका के, के सम्मान को चोट पहुंचाया है, तो उसके आधार पर न्यायपालिका को अधिकार है उनको कि आपको वो बुला सकते हैं, कटघरे में खड़ा कर सकते हैं, आपको जेल भेज सकते हैं, सजा दे सकते हैं अगर न्यायपालिका की अवमानना हुई है तो। इसलिए प्रायः पत्रकार भी, चैनल्स भी, सब यहाँ तक कि संसद में भी बोलते समय न्यायपालिका के बारे में थोड़ा ध्यान रखा जाता है, जबकि संसद को ये विशेषाधिकार है कि संसद में कुछ भी बोला जाए तो उस पर मुकदमे नहीं हो सकते, फिर भी लोग ध्यान रखते हैं। अब इस समय हमारे दो माननीय जजों ने जिस प्रकार से टिप्पणी की है उसको स्वीकार नहीं किया जा सकता है। अब उसके बारे में आप अवमानना मान लीजिए, और आश्चर्य की बात है कि वो लिखित आदेश भी नहीं है। क्या किसी विवेकशील व्यक्ति के गले में उतरेगा कि एक टीवी चैनल पर हो रहे डिबेट में नूपुर शर्मा ने, जो भाजपा की तब की प्रवक्ता थीं, दो मुस्लिम प्रवक्ताओं से जूझते हुए प्रश्नात्मक लहजे में और इस्लाम के बारे में एक टिप्पणी की, वो भी प्रश्नवाचक में थी कि आप ऐसा कहते हो और मैं यह कह दूं तो आपको कैसा लगेगा। वो इस भाव में वो टिप्पणी थी। तो अब उस टिप्पणी के आधार पर क्या देश में जो भी हिंसा हो रही है, जो आग लगा है, केवल उस टिप्पणी के आधार पर है?
नूपुर शर्मा की ओर से वकील ने सुप्रीम कोर्ट में ये अपील किया था कि उनके जो देश भर में उनके खिलाफ जो मुकदमे हो रहे हैं, एक महिला होने के नाते या किसी के लिए उन सब जगह जाना सही नहीं है, इसलिए उन उन सारे मुकदमों को एक जगह क्लब करके और दिल्ली में स्थानांतरित कर दिया जाए। सामान्यतः किसी भी मामले पर जब इस ढंग से मुकदमे होते हैं तो बहुत सारे लोग गए हैं और उनको क्लब करके मंगाया गया है यहाँ, और उस आधार पर उनकी सुनवाई हुई है। लेकिन इसमें जज साहब कह रहे हैं कि आपको, आप उसमें एक सवाल था कि ये इनके इनके सुरक्षा पर खतरा है, इनके, इनको गालियां आ रही हैं, धमकियां आ रही हैं, तो उसमें जज साहब कह रहे हैं कि आपकी सुरक्षा को खतरा है या सुरक्षा के लिए आप खतरा हो गए हो देश की। अब बताइए ये क्या टिप्पणी है? ये क्या एक लड़की का एक देश की सुरक्षा पर खतरा हो गया? यही नहीं, उसमें जज साहब ने यह भी कह दिया है कि जो कुछ भी देश में हो रहा है उसमें single handedly, if anybody responsible single handedly for this you are, कि आप हो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल, आपको देश से माफी मांगनी चाहिए। चलो जज साहब को गुस्सा आ गया होगा कि चलो देश में जो है सारी चीजें हो रही है, और वो उदयपुर के कत्ल के बाद की, की बात है। मैं ये पूछ रहा हूं कि चलो उदयपुर का कत्ल, वहां जो जिस जिस कन्हैया लाल दर्जी का कत्ल हुआ है, उसके फेसबुक पोस्ट पर नूपुर शर्मा के समर्थन में एक पोस्ट आया था। बाद में स्पष्ट भी हो गया कि वह पोस्ट उसने डाला नहीं था, क्योंकि वो पोस्ट डालता ही नहीं था, वो केवल फोन लेता था, फोन करता था और मैसेज करता था, क्योंकि वो दर्जी और कपड़े का काम था। उसके बेटे ने डाल दिया था और हंगामा होने पर उसको हटा भी दिया गया था, लेकिन उसकी गला रेत के हत्या कर दी गई। लेकिन अगर जज साहब को टिप्पणी करनी थी उस पर भी एक पंक्ति टिप्पणी कर देते। अब मैं सबसे पहले एक तथ्य आपके सामने रखना चाहता हूं। हमारा देश जल्दी से चीजों को भूल जाता है। अभी हम अमरावती के पर चर्चा कर रहे हैं कि जो यहां घटना हुई है ठीक ऐसी ही घटना अमरावती में हो गई है, और वहां नूपुर शर्मा के समर्थन में ही नहीं, पहले भी वो हिंदू धर्म के समर्थन में इस्लाम पर कुछ पोस्ट डाला करते थे, केमिस्ट थे, उनकी घात लगाकर उनकी हत्या कर दी गई। पहले तो कहा गया कि ये लूट का वारदात है, अब वो हो गया है। लेकिन नूपुर शर्मा के बयान के पहले 25 जनवरी को अहमदाबाद में एक लड़के की हत्या हुई है। 25 जनवरी को वो क्यों हुई है? कहा गया कि उसने एक फेसबुक पोस्ट लिख दिया था और वो पोस्ट को वायरल कर दिया गया। वायरल करने के बाद उसके घर पर हमला हो गया। उसको निकाल के पहले उसके उस पर मुकदमे हुए, पुलिस ने भीड़ देख के उसको अरेस्ट कर लिया, कोर्ट ने जमानत दे दी। जमानत के बाद उसने अपने मोहल्ले में कहा कि मैं जीवन में ऐसी गलती नहीं करूंगा। उसने हाथ जोड़ के माफी मांगी लोगों से।
फिर लोगों, फिर भी, फिर उस, तब भी धमकी आती रही, उसको छुपा दिया लोगों ने। वो बाहर रहता था, उसकी पत्नी ने एक बेटी को जन्म दिया, घर वालों ने कहा तुम फिर भी नहीं आओ। वो फिर बेटी को देखने एक चुप से आ रहा था, कुछ लोग घात बना के बैठे हुए थे और उसको गोली मार दिया दो लोगों ने। जो पकड़े गए तो बाद में पता चला कि वो लोग लंबे समय से घात लगाए थे, किसी न किसी दिन तो आएगा, इसने हमारे नबी का अपमान किया है, इसने रसूल का अपमान किया है, इसको छोड़ना नहीं है। और पता यह चला कि वहां वो घटना हुई थी, दिल्ली के दरियागंज में रहने वाले एक मौलाना साहब ने उस हत्या की साजिश रची और उनकी अरेस्टिंग यहां से हुई है। तो सुप्रीम कोर्ट के माननीय जज अगर इन घटनाओं को ध्यान रखते तो ये कतई नहीं कहते कि जो कुछ भी हो रहा है आपके बयानों से हो रहा है। प्रश्न ये भी है कि मान लेते हैं कि चलो अभी तत्काल उसके गुस्से से ही हो गया है, लेकिन पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, बाकी जगह जो गले रेते जा रहे हैं लोगों की, जो हत्याएं हो रही है, वहां तो नूपुर शर्मा नहीं है, वहां तो बयान नहीं है। जम्मू कश्मीर में इतने आतंकवादी देश में हमले हुए हैं, क्या उन बयानों के कारण हो गए हैं? और दूसरी बात, जज साहब ये स्वीकार रहे हैं कि मैंने वो वीडियो देखी है, आपको उकसाया गया, लेकिन आप अपने को वकील कहते हो, आपने इसलिए बोला कि आपको इस बात का था कि हम तो सत्ताधारी, हमारा कोई क्या बिगड़ पाएगा। लेकिन यही बात उस मुस्लिम प्रवक्ता के बारे में जज साहब ने क्यों नहीं कहा? उसको किस बात का से निर्भयता थी कि हम ये बोलेंगे भी तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। आखिर उसी टीवी डिबेट में तस्लीम रहमानी ने भगवान शिव के बारे में ऐसी गंदी टिप्पणी की है कि अगर दूसरे धर्म के बारे में ऐसी टिप्पणी कर दी जाती तो अभी अनेक देशों में आग लग चुका होता, कितने लोग मारे जा चुके होते हैं। लेकिन हमारा हिंदू समाज इतना सहिष्णु है कि किसी ने नहीं कहा कि तस्लीम रहमानी का सर तो तन से जुदा कर दो। तो इसीलिए अगर जज साहब को सारी टिप्पणियां ही करनी थी तो मेरा मानना है कि सारे चीजों पर टिप्पणी होनी चाहिए थी कि अगर नूपुर शर्मा ने कुछ भी किए, अगर वो कहा है वो कानूनी रूप से गलत है तो कानून उसको सजा देगा। ये सुप्रीम कोर्ट को टिप्पणी करनी चाहिए थी कि लोग इसको लेके हंगामा नहीं करें, हमारे पास मामले आ गए हैं या हम इनको ये अपने कानूनी कार्रवाई का सामना करेंगे। ये भी टिप्पणी जज साहब ने नहीं की है। साथ ही साथ क्या उसके विरोध में पत्थरबाजी करना, गला काटना, सिर तन से जुदा का नारा लगाना ये सही है? अगर जज साहब ने वीडियो देखा है तो जज साहब ने निश्चित रूप से वो भी चीज़ें देखी होंगी, वो सारे वीडियो और टीवी पर देखे होंगे कि सड़कों पर उतर के बैनर पर लिखे हुए हैं कि गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, और नारा लगाते हुए लोग चल रहे हैं। तो जो लोग उस समय नारा लगा रहे थे, क्या उन लोगों की कोई भूमिका नहीं है भड़का के, चाहे वो कन्हैया लाल हो या ममरावती के वो केमिस्ट हों उनकी हत्या में? तो इसीलिए मेरा कहना है कि जो कुछ भी जज साहब ने कहा है वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट हमेशा कई बार ऐसे टिप्पणियां आई हैं और सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका गई हैं और पुनर्विचार याचिका के कारण वो सुप्रीम कोर्ट ने वैसी टिप्पणियां वापस की हैं या वो फैसले में लिखी हो, इसमें फैसला नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को अधिकार है कि उसको देखे। पूर्व रिटायर्ड जस्टिस ढींगरा ने इस पर सवाल भी उठाया है कि कोई भी मुकदमा होता है तो आप उस, उस मुकदमे के दायरे में रह के आप बात करिए। आपसे कहा जा रहा है आप उस पर फैसला करिए, और आपने छोड़ दिया कहा कि सारे चीज के लिए आप रिस्पॉन्सिबल हो। यहां तक कि उसमें मीडिया पर भी टिप्पणी, टिप्पणी की गई है। उसमें यह कहा गया है कि ज्ञानवापी जब सब जुडिस्ट है तो मीडिया में बहस की क्या जरूरत है, इसका मतलब आप एक एजेंडा चला रहे हो। ये कौन सा एजेंडा है जिस बात पर अगर यही बात है कि सब जुडिस्ट पर कुछ नहीं बोलना चाहिए तो इस देश के इतने मुस्लिम नेता या हिंदू नेता भी जो स्वयं को सेकुलर लिबरल कहते हैं वो क्यों इस ढंग से बयान ज्ञानवापी पर दे रहे हैं? मुकदमा चल रहा है और बाहर प्रदर्शन हो रहे हैं। तो प्रदर्शन अगर, अगर, अगर किसी टीवी पर चैनल पर डिबेट नहीं हो, कोई सब जुडिस्ट मामला है तो सब जुडिस्ट मामला पर प्रदर्शन होना चाहिए क्या? सब जुडिस्ट मामला पर लोगों को आकर के बयान देना चाहिए क्या? क्यों बयान दिए जा रहे हैं? और सब जुडिस्ट सारे मामले नहीं होते हैं, कुछ मामले में ऐसे तथ्य होते हैं जिनको बाहर लाके बहस करनी पड़ती है चीजों पर। आरक्षण के विषय सब जुडिस्ट नहीं, आरक्षण पर इस देश में पूरी बहस हुई है, किसी कोर्ट ने नहीं कहा कि सब जुडिस्ट है इस पर टिप्पणी नहीं होनी चाहिए। अयोध्या के राम जन्मभूमि का मसला सब जुडिस्ट रहा है, किसी ने नहीं कहा कि उस पर बहस नहीं हो। अनेक सब जुडिस्ट मामले हैं। हमारे सांसदों का 2005 में प्रश्नोत्तर प्रश्न के लिए घूस लेने का हुआ, वो सब जुडिस्ट मैटर था, उस पर खूब बहस हुई, किसी ने नहीं कहा कि नहीं होना चाहिए। झारखंड मुक्ति मोर्चा केस इतना बड़ा था, वो मामला सब जुडिस्ट था, खूब बहस हुई है। तो सब जुडिस्ट के भी उसके क्राइटेरिया है कि हम किस पर बहस नहीं करेंगे और क्या करेंगे क्या नहीं लिखेंगे। हम उसमें कोर्ट के बारे में टिप्पणी नहीं कर सकते हैं कि कोर्ट की कार्रवाई सही है गलत है, उस पर हम टिप्पणी नहीं कर सकते हैं जब तक अंतिम फैसला नहीं आ जाता है। लेकिन इस देश में जैसे कोर्ट को सुनवाई का अधिकार है, वैसे ही इस देश में मीडिया को हर चीज पर बहस करने का अधिकार है। और यहां तक कि न्यायालय अगर कोई फैसला देता है, उस फैसले में हमको कोई चीज त्रुटि लगती है, दोष लगता है, तो न्यायालय पर जज, जज साहब के इंटेंशन पर हम कोई प्रश्न नहीं उठा सकते हैं। कोर्ट के इंटेंशन पर प्रश्न नहीं उठाएंगे, लेकिन उसकी आलोचना करना, उसको इंगित करना, यह भी हमारा कर्तव्य बनता है। अधिकार तो छोड़ दीजिए, और ऐसे इंगित करने से बहुत सारे हुए हैं। तो ये क्राइटेरिया कैसे होगा कि मीडिया क्या बहस करे और क्या नहीं बहस करे? तो फिर मीडिया तय करने कैसे लगेगा कि कोर्ट को कैसे सुनवाई करनी चाहिए, कोर्ट के भ्रष्टाचार कैसे दूर होंगे? तो इस प्रकार की टिप्पणियों से अनेक प्रकार के द्वंद्व पैदा होते हैं। हर जो भी न्यायपालिका हो, विधायिका हो, मीडिया हो, सबकी अपनी जिम्मेवारी है कि हमारे लोकतंत्र के व्यवस्था को ध्यान रखते हुए सब अपनी सीमाओं में काम करें, सीमाओं में टिप्पणियां करें, और बाकी तो हम कुर्सी पर बैठे हम कुछ भी बोल दें वो अलग पक्ष है। इसीलिए ये बात सही है कि उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रमन्ना साहब का उसके अगले दिन एक भाषण हुआ है जिसमें उन्होंने कहा है कि दुर्भाग्य से हमारे आज़ादी के 75 साल हो गए और हमारे संविधान स्वीकार किए हुए बहत्तर साल हो गए, लेकिन हमने अपने संविधान को, हमने अपने दायित्व को, अधिकारों को अभी तक ठीक से नहीं समझा है। ये बात सही है कि लोगों ने नहीं समझा है, लेकिन यही बात न्यायपालिका पर भी लागू होती है। न्यायपालिका हमारे यहाँ सुप्रीम है, हमारे संविधान का अभिभावक है सुप्रीम कोर्ट, तो जाहिर है अभिभावक को कि एक एक शब्द के मायने होते हैं। अब आपने जो शब्द बोल दिए उसको पाकिस्तान से लेकर दुनिया भर में उसको प्रचार किया जा रहा है। जो इस्लामी कट्टरपंथी हैं वो उसको प्रचारित कर रहे हैं, जो भाजपा संघ के विरोधी हैं वो उस रूप में ले रहे हैं, जो हिंदुत्व के विरोधी हैं वो उस रूप में उसको प्रचारित कर रहे हैं। तो इस टिप्पणी से कहाँ कहाँ क्या कुछ हो जाएगा उसकी भी उस, उसकी पहचान नहीं है। आप तो इसीलिए जज साहब के इरादे पर तो मैं कोई प्रश्न नहीं उठा सकता हूँ, वो मेरे अधिकार क्षेत्र में नहीं है। लेकिन जो टिप्पणी आई है, चाहे वो गुस्से में हो, इमोशंस में हो, वो टिप्पणी ऐसी नहीं है जिसको जारी रखी जानी चाहिए, वो फैक्ट भी नहीं है। आज नूपुर शर्मा के बहाने गला काटा गया है, पहले किसी और के बहाने गला काटा गया है। आखिर जज साहब को यह भी तो होना चाहिए कि ये खुले समाज में अगर बहस में किसी ने हमारा किसी पर टिप्पणी की है तो उसका जवाब बहस से ही दिया जाएगा ना कि उसका गर्दन काट देंगे, सिर तन से जुदा कहेंगे। उसी मैंने अपने वक्तव्य के आरंभ में ही कहा है कि उसी बहस में दोनों मुस्लिम प्रवक्ताओं ने ऐसी टिप्पणियां की है जो आज जिसको स्वीकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन हम तो नहीं कह रहे हैं, हम उसकी आलोचना करेंगे, हम उसकी निंदा करेंगे, उसका विरोध करेंगे, उसके खिलाफ कोर्ट में जाएंगे, उस लेकिन उसका जवाब बहस से देंगे जो तुमने नहीं कहा है गलत है, तुमने लिंग पूजा को गलत कहा है तो हम बताएंगे कि तुम मूर्ख है, तुमको पता नहीं है कि लिंग पूजा से भावार्थ क्या है यहां, ये हम बता सकते हैं। लेकिन हम ये किसी को नहीं कह सकते हैं कि वो जाके तस्लीम रहमानी का गर्दन काट दो, और गर्दन काटा तो वो भी आतंकवादी हो गया। हमारे यहां वह संस्कृति ही नहीं है। हम हिंसा को हमारे यहां सबसे जघन्य पाप माना गया, अपराध सब तो बाद में हो गया है। तो इसीलिए जो भी टिप्पणी आई है उससे प्रकारांतर से ऐसा लगता है कि जैसे नूपुर शर्मा के बारे में के कारण जो बयान आया उसके गुस्से में आकर के उसने गला काट दिया है। यानी अगर ये बयान नहीं होता और वो इस्लाम पर अलग से कुछ लिखता तो उस पर फूल बरसा दिए जाते।
मैं ये भी स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि मैं या मेरी तरह के लोग कभी नहीं मानते हैं कि भारत के सारे मुसलमान या दुनिया के सारे मुसलमान आतंकवादी, जिहादी, कट्टरपंथी हो गए हैं। किसी भी समाज में कट्टरपंथियों की, हिंसक लोगों की एक, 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 एक कम ही जमात होती है, लेकिन अगर जमात के बड़े अंश से, बड़े चेहरों से, बड़े नेताओं से, मुल्ला मौलवियों से, धर्म गुरुओं से ऐसी आक्रामक भाषा निकले जिससे हिंसा का समर्थन होने लगे, कट्टरवाद का समर्थन होने लगे, तो चिंता का विषय हो जाता है। और वो स्थिति हमारे यहाँ बन रही है, और वो ये बन रही है जो मैं माननीय उच्चतम न्यायालय के संज्ञान में लाना चाहता हूं कि जो लोग आज उस हत्या के बाद सरतन से जुदा होने की बाद आलोचना कर रहे हैं, उनमें से किसी ने भी जब वो नारे लग रहे थे तो उसकी आलोचना नहीं की है। तो ये मामला कोर्ट में आने वाला है, न भी आए तो सुओ मोटो संज्ञान लेकर भी उच्चतम न्यायालय को इन सारे मामलों पर एक टिप्पणी देनी चाहिए, अन्यथा उस टिप्पणी को हटाना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।